आज की यह वीडियो BA 5th semester के समाजशास्त्र यानी सोशियोलॉजी वाले छात्र व छात्राओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में मैंने समाजशास्त्र के most important question and answer दोनों इंक्लूड किए हैं और हम आपको आज की इस वीडियो में जो क्वेश्चन है उसको हम सिलेक्ट भी कराएँगे कौन कौन से आपकी परीक्षा में आने की ज़्यादा संभावनाएँ हैं। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिएगा, कोई भी पार्ट मिस ना हो, इसलिए वीडियो को पूरा देखते रहिएगा, तभी आपको पता चल पाएगा कि कौन कौन से प्रश्न ऐसे हैं जो आपके एग्जाम में आने वाले हैं। ठीक है, तो देख लीजिए, पहले प्रूफ के तौर पर प्रस्तुत कर दे रहे हैं। बी ए तृतीय वर्ष, ठीक है, तृतीय सेमेस्टर, तृतीय वर्ष में सेमेस्टर आपका पंचम है, ठीक है, और प्रश्न पत्र प्रथम प्रश्न पत्र है और साफ प्रथम प्रश्न पत्र का नाम है शास्त्रीय समाजशास्त्रीय चिंतन, ठीक है, और समाजशास्त्र के पर सब्जेक्ट के दो पेपर होंगे 5th सेमेस्टर में और ये है प्रथम प्रश्न पत्र। तो इसी से जुड़े सारे क्वेश्चन होंगे और आंसर होंगे। तो चलिए आते हैं क्वेश्चन पे। वीडियो का पहला प्रश्न है कि सामाजिक क्रिया से क्या तात्पर्य है, यह सामाजिक क्रिया किसे कहते हैं, या सामाजिक क्रिया की परिभाषा दीजिए। इस तरह के, के अलग-अलग क्वेश्चन आपके परीक्षा में पूछे जाएंगे, तो बस आपको ध्यान देना है क्वेश्चन पे, ठीक है। सामाजिक क्रिया आते ही आप लोग उसका उत्तर दीजिएगा, ठीक है। ये मत सोचिएगा कि तात्पर्य लिखा है कि तात्पर्य कैसे करें, परिभाषा लिखी तो परिभाषा कैसे दी, अर्थ लिखा तो अर्थ कैसे दे। आपको सिंपल सा इसी तरह इसका अर्थ, अर्थ लिख देना है, ठीक है। सामाजिक क्रिया की जो परिभाषा है वो अलग-अलग विद्वान हैं, अलग-अलग समाजशास्त्री हैं, तो उनके अनुसार अलग-अलग इसकी परिभाषा और अलग-अलग इसकी मतलब भी है, ठीक है, लेकिन सिमिलर है, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो जैसे कि प्रमुख समाजशास्त्री जिनका नाम है मैक्स वेबर, ठीक है, इन्होंने सामाजिक क्रिया को समाज की केंद्रीय अध्ययन की वस्तु माना है, ठीक है। और मैक्स वेबर के शब्दों में, यानी मैक्स वेबर ने सामाजिक क्रिया को कहा है कि समाजशास्त्र वह विज्ञान है जो सामाजिक क्रिया का अपूर्ण बोध कराने का प्रयत्न करता है, ठीक है। क्या करता है? अपूर्ण बोध कराने का प्रयत्न करता है, ठीक है, जिससे कि इसकी सामाजिक जो क्रिया है, जो गतिविधि होती है, ये परिणामों के कारण सहित व्याख्या प्रस्तुत की जा सके। मतलब कि क्रिया का मतलब यही होता है कि बीच में जो प्रोसेस होता है, ठीक है, जो मान लीजिए कि एग्जाम्पल के रूप में, जैसे कि मान लीजिए कि आपको खाना बनाना है, ठीक है, तो आपके पास भाई आपके पास क्या रहेगा, आपके पास टमाटर है, आलू है, धनिया है और भी बहुत सारे सामग्री हैं, ठीक है, ये सब आपके पास सामग्री है। उसके बाद जब आप उसे आग जलाएंगे तो उसमें क्या होगा, आग जलाएंगे जितने समय वो पकेगा उस बीच को क्रिया बोलेंगे, उसके बाद बन के आ जाएगा तो वही आपका खाना हो जाएगा। तो खाना बन जब बनता है तो एक प्रकार के वो प्रोसेस है, क्रिया ही तो है, ठीक है। तो इस प्रकार आप इसमें भी हमने अपने अनुसार आपको एग्जाम्पल दिया, इसी तरह सेम सामाजिक क्रिया में भी होता है, ओके। चलिए, अलग-अलग समाजशास्त्री के अनुसार अलग-अलग परिभाषा आप तैयार कर लेंगे, जो भी आपको बेटर लगेगी, लेकिन कुल मिला के ये हाई लेवल का क्वेश्चन है, 100% पिछले कई सालों में रिपीटेड है और इस बार भी आने की पूरी उम्मीद है, ठीक है। और ये क्वेश्चन है, ये इतना महत्वपूर्ण नहीं क्वेश्चन है, आंसर आप पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, अदरवाइज इग्नोर कर सकते हैं, ठीक है। ये भी क्वेश्चन उसी टाइप का है, आता है कभी कभी नहीं आता, आप, आप इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। हम आपको वही सारे क्वेश्चन इस वीडियो में सिलेक्ट कराने वाले हैं जो कि एग्जाम में कई बार रिपीटेड हैं और इस बार भी आने की संभावना है। बस हमारा मेन मकसद यही है, ठीक है।
प्रकार्यवाद का अर्थ स्पष्ट कीजिए। ये परीक्षा में कभी कदार आता, हमेशा तो आता ही नहीं, ठीक है, इसको भी आप इग्नोर कर सकते हैं। वर्ग संघर्ष के आधार बताइए, ये महत्वपूर्ण प्रश्न है। ये मैंने कई बार देखा, पिछले साल का मैं मॉडल पेपर हर यूनिवर्सिटी का मेरे मुझे जानकारी मिलती रहती है, मैं देखता भी रहता हूँ, तो मुझे इस क्वेश्चन को कई बार देखने को मिला है, ठीक, प्रश्न पत्रों में, तो इसके बारे में जरूर जानेंगे। तो वर्ग संग, ठीक है, संघर्ष के आधार बहुत सारे हैं, जो कि पहला है वर्ग संघर्ष नवीन परिवर्तनों को जन्म देता है। जो न, वर्ग संघर्ष है वो क्या करता है, जो नए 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 परिवर्तन उनको जन्म देता रहता है, ठीक है। वर्ग संघर्ष उत्पादन प्रणाली से संबंधित है, किस चीज़ से? उत्पादन जो उत्पन्न करे, ठीक है, उससे संबंधित है, जो नए वर्गों की उत्पत्ति का आधार बनता है, ये हो गया। और तीसरा है भौतिक आविष्कार वर्ग संघर्ष का आधार है, यानी कि जो भौतिक फिजिकली जो एक्सपेरिमेंट होते हैं, ठीक है, वो वर्ग संघर्ष का, ठीक है, आधार है, कि उन पर डिपेंडेंट है, ठीक है, आधार है। और अगला है कि शोष शोषक वर्ग द्वारा निर्मित समाज व्यवस्था में अस्थायित्व नहीं होता है। और अगला है बढ़ता हुआ वर्ग संघर्ष क्रांति को जन्म देता है, यानी कि जो संघर्ष बढ़ता, वर्ग संघर्ष बढ़ता रहता है तो एक क्रांति को जन्म देता है, ठीक है। और वर्ग संघर्ष पूंजीवाद व्यवस्था का पतन करता है, इस बात को ध्यान रखेंगे, पूंजीवाद जो व्यवस्था होती है उसको इसका पतन मतलब नष्ट करता है, ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है। अलगाव का अर्थ तथा परिभाषा दीजिए, ये भी कभी आता कभी नहीं आता, आप इसे इग्नोर कर देंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन प्रस्तुत आप लोगों के समझते है कि कार्ल मार्क्स के ऐतिहासिक भौतिकवाद क्या है। ये क्वेश्चन 100% आप सभी के लिए महत्वपूर्ण है। ये प्रश्न पिछले सालों में कई बार रिपीटेड है, तो इसको आपको ज़रूर से ज़रूर तैयार करके जाना है। तो चलिए, और कार्ल मार्क्स एक प्रमुख विद्वान व समाजशास्त्री हैं, ठीक है, जिनका नाम है कार्ल मार्क्स, ठीक है। और इनके ऐतिहासिक भौतिकवाद क्या है इसके बताना आपको, ठीक है। तो ऐतिहासिक भौतिकवाद का अर्थ है इतिहास की भौतिकवादी व्याख्या, अर्थात इतिहास की आर्थिक व्याख्या, ठीक है, फाइनेंशियली चीजें, ठीक है, उस व्यवस्था को। कार्ल मार्क्स ने इतिहास को एक प्रक्रिया माना है। क्या माना है? एक प्रक्रिया, ठीक है, जो अन्य प्राकृतिक क्रियाओं से इस अर्थ में भिन्न है कि वह मनुष्य को लक्षणों की प्राप्ति के लिए की जाने वाली क्रिया है। यानी कि मनुष्य के जो लक्षण है, मनुष्य के जो हाईलाइट पॉइंट है, उनको प्राप्त करने किए जाने वाली एक प्रोसेस है। ये किसने माना है? कार्ल मार्क्स प्रमुख समाजशास्त्री ने माना है, ठीक है। मार्क्स यानी कार्ल मार्क्स ने इतिहास को मात्र साहसी योद्धाओं, राष्ट्रों या सम्राटों के क्रियाकलापों का लेखा मानता है, लेखा नहीं मानता है, ठीक है। राष्ट्रों या सम्राटों के क्रियाकलापों का लेखा नहीं मानता, जो राष्ट्र है सम्राट है उनके लेखा जोखा को नहीं मानता है, ठीक है। बल्कि मार्क्स एक ऐतिहासिक भौतिकवाद इस प्रश्न का उत्तर देता है कि वह कौन सा भौतिक प्रभाव है जो इतिहास की घटनाओं का संचालन व नियमन करता है। संचालन मतलब चलाता है और उसका नियमन नियम के अनुसार चेंजेस और नियम के हिसाब से वर्क करता है।
ठीक, तैयार कर लीजिएगा, महत्वपूर्ण प्रश्न है। दंड क्या है? दंड ये भी कभी-कभी आ जाता है तो आप तैयार कर लेंगे इसको, ओके। अगला है कि तार्किक एवं अतार्किक क्रियाएं, ये भी कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो आप चाहे तो पढ़ सकते हैं, अदरवाइज इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला प्रश्न बहुत ही पॉपुलर, बहुत ही कॉमन, बहुत ही हार्ड लेवल का, जो कि हमेशा परीक्षा में आता है, गारंटी के साथ आपकी भी परीक्षा में आएगा, श्योर है, तो तैयार इसका बेशक आप डिटेल में करके जाएंगे। तो आत्महत्या की परिभाषा, दुर्खीम जो कि प्रमुख समाजशास्त्री और विद्वान है, इन्होंने कहा कि आत्महत्या ग्रंथ यानी कि आत्महत्या एक ग्रंथ है, ठीक है, जिसके रचनाकार हैं दुर्खीम जी, ठीक है। तो आत्महत्या ग्रंथ का जो प्रकाशन है, ठीक है, यानी जब प्रकाशित किया गया लिखने के बाद, वो अट्ठारह सौ सत्तानबे ईस्वी में प्रकाशित हुआ, ठीक है। इस ग्रंथ में दुर्खीम ने समाजशास्त्रीय दृष्टिकोण का तथ्यात्मक प्रमाण प्रस्तुत करने का प्रयत्न किया है, ठीक है। क्या किया है इन्होंने? तथ्यात्मक यानी कि फैक्ट वाली चीज़ों का प्रमाण यानी कि प्रूफ प्रस्तुत करने का कोशिश की है, प्रयत्न किया है। आत्महत्या को प्रभावित करते हुए दुर्खीम ने कहा है कि आत्महत्या शब्द मृत्यु की उन समस्त घटनाओं के लिए प्रयोग किया जाता है जो स्वयं मरने वाले की सकारात्मक या नकारात्मक क्रिया का प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष परिणाम होती है, जिसके भावी परिणाम मृत्यु को वह जा-, जानता है। कहने का मतलब ये है कि जो आत्महत्या है, तो आत्महत्या जो है वो स्वयं से अप, ठीक है, स्वयं से अपने जीवन को नष्ट कर लेना, स्वयं से अपने जीवन को मार लेना ही आत्महत्या है। आत्म मतलब स्वयं, हत्या मतलब कि हत्या आप लोग जानते हैं, विनाश, नाश, ठीक है, तो मतलब स्वयं से ही अपना हत्या कर लेना ही आत्महत्या है। वो उसके बहुत सारे अलग-अलग कारण भी हो सकते हैं। फिजिकली कारण हो सकता है, मेंटली कारण हो सकता है, सामाजिक कारण हो सकता है, स्ट्रेस आपको हो सकता है, ठीक है, या फैमिली कारण हो सकता है। बहुत सारे टाइप के आत्महत्या के कारण। कभी-कभी तो बहुत सारे बच्चे क्या होते हैं ना, आपने देखा कि हाई स्कूल इंटर में अब तो बहुत कम हो गया है, आज के पाँच छः साल पहले ना बच्चे क्या करते थे, नाइन्थ या टेंथ में फेल हो जाते थे, वो आत्महत्या कर लेते थे, यानी कि वो नदी में कूद कर जान दे देते थे या फिर फांसी लगा लेते थे, यानी कि बहुत सारे टाइप के आत्महत्या, यही होता है आत्महत्या, ठीक है। और यहाँ पर बताया भी गया है, ठीक है, कि आत्महत्या, आ, दुर्खीम ने उक्त परिभाषाओं से आत्महत्या के विभिन्न या फिर निम्न विशेषताएं स्पष्ट की, जो कि आपको पढ़ लेना है और सिंपल सा है बिल्कुल, ठीक है, कि आत्महत्या स्वयं मरने वाले की क्रिया का परिणाम होती है, ठीक है। व्यक्ति इच्छापूर्वक सोच विचार कर आत्मघात करता है और वह अपनी क्रिया के परिणाम हो जाता है, ठीक है, परिणाम को जानता है, मतलब कि ये जानता है कि मतलब सोच बोझ के वो आत्महत्या कर, मतलब कि वो जानता है कि अगर हम ये काम करने जा रहे हैं, मतलब कि हम ग-, ये फांसी लगाने जा रहे हैं या फिर हम नदी में कूदने जा रहे हैं, तो इसका परिणाम वो जानता है कि इसकी मृत्यु ही होगी, ठीक है, तो वो जानबूझ के ये कदम उठाता है, ठीक है। आत्महत्या करने वाला व्यक्ति अपनी क्रिया के परिणामों को पहले से ही जन-, जानता है, तो भाई वो तो जानता है, परिणाम को जानता है कि भैया हम वैसे एग्जाम में आप कुछ लिख कर नहीं आए, जैसे कि आप एग्जाम देने गए और एग्जाम में आपने कुछ लिखा नहीं, तो आप तो एग्जाम देकर निकलेंगे बाहर तो आप तो यही सोचेंगे कि ना हमने कुछ लिखा ही नहीं तो हम फेल हैं ही, ठीक है। उसी तरह आप जब नदी में कूदेंगे तो कूदने का प्रयास करेंगे, फिर कूदने जा रहे हैं तो आपको पता भी है कि भैया कूदने जा रहे हैं अब तो मरेंगे ही मरेंगे, ठीक है। तो ये सिंपल सी परिभाषा होती है, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न याद रखेंगे। और यहाँ पर बताया भी गया आत्महत्या के कई सारे प्रकार हैं, ठीक है। पहला देखिए, पहला अहमवादी आत्महत्या, इसके अंतर्गत समाज में अतिशय वैयक्तिकता की स्थिति आत्महत्या की दर में वृद्धि करती है, यही अहमवादी आत्महत्या है, ठीक है। पार्थोवादी आत्महत्या होती है, इसके आगे पढ़ लीजिएगा आप सभी, ठीक है। आदर्शहीन आत्महत्या, घातक आत्महत्या, ये कुछ टाइप होते हैं, प्रकार होते हैं आत्महत्या के, ठीक है, याद रखेंगे। बहुत ही कॉमन क्वेश्चन, हाई लेवल का है। सामाजिक चिंतन पर टिप्पणी, ये कभी कभार आता, हमेशा नहीं आता, तो चाहे आप पढ़ भी सकते हैं और इग्नोर भी कर सकते हैं, क्वेश्चन भी है और उत्तर भी प्रस्तुत कर दिए आप सभी के समक्ष, ठीक है। संघर्ष सिद्धांत, ये इग्नोर भी कर, कर दिए क्योंकि संघर्ष सिद्धांत या संघर्ष वर्ग से जुड़ा क्वेश्चन आएगा, वो मैं पहले आपको बता चुका हूँ। अगला क्वेश्चन बहुत ही हार्ड लेवल का, जो कि हमेशा आता ही आता है और इस बार भी आने की पूरी उम्मीद ही है, ठीक है। अब प्रश्न है कि काम्टे के प्रत्यक्षवाद, काम्टे एक प्रमुख अगस्त काम्टे, ठीक है, ये बहुत ही प्रमुख और बहुत ही पॉपुलर समाजशास्त्री और विद्वान है, इनके प्रत्यक्षवाद की परिभाषा बताइए, ठीक है। तो इन्होंने इसकी परिभाषा देते हुए मतलब कि कई सारे विद्वान ने इनके काम्टे के प्रत्यक्षवाद की परिभाषा कई विद्वानों ने अलग-अलग दी है, जैसे कि फेयर चाइल्ड ने इसकी परिभाषा दी है, ठीक है, बोगार्ट्स ने इसकी परिभाषा दी है। तो आप इन दोनों की परिभाषा तैयार कर लेंगे, काफ़ी आपको हेल्प मिल जाएगी, ठीक है। प्रत्यक्षवाद से काम्ट का क्या अभिप्राय है, जो प्रत्यक्षवाद है उसका क्या मतलब है अगस्त काम्टे से, ठीक है। चलिए उसके बारे में जान लेते हैं थोड़ा। निरीक्षण, परीक्षण, प्रयोग और वर्गीकरण के आधार पर घटनाओं की व्याख्या करना और उन्हें समझना ही काम्ट का प्रत्यक्षवाद है। तो कम्पट का, ठीक है, कंप, ठीक है, काम्ट, काम्ट इनका नाम ही इसी तरह है, अगस्त काम्टे इनका नाम है, ठीक है, लेकिन इनको काम्टे, काम्ट के नाम से संबोधित या फिर पुकारा जाता है, ठीक है। तो इनके जो प्रत्यक्षवाद काम्ट है उसका मतलब है कि किसी चीज़ का निरीक्षण किया जाए, पहले समझा जाए, ठीक है, उसके पहले कि मतलब देखा जाए निरीक्षण करके, उसके बाद उसको परीक्षण किया जाए कि भैया क्या है, उसके बाद उसको प्रयोग में लाया जाए और उसको डिवाइड किया जाए, यानी कि वर्गीकरण किया जाए, ठीक है। तो उसके आधार पर जो भी क्रिया है, जो भी घटना है, ठीक है, उसकी व्याख्या करना, ठीक है, और उन्हें समझना ही काम्ट का प्रत्यक्षवाद है। काम्ट कहते हैं कि भैया किसी चीज़ को पहले निरीक्षण करो, ठीक है, किसी घटना को, फिर परीक्षण करो, फिर उसको प्रयोग करो, फिर उसका वर्गीकरण के इन्हीं आधारों पे उसको का, ठीक है, उसको समझना ही प्रत्यक्षवाद होता है काम्ट का, ठीक है। और अगला प्रश्न है प्रत्यक्षवाद के कौन-कौन से अंग हैं, प्रत्यक्षवाद की विशेषताएं, ठीक है, ये सारे क्वेश्चन कॉमन है जो कि आते ही आते हैं। प्रत्यक्षवाद के कौन-कौन अंग हैं या फिर प्रत्यक्षवाद के काम्ट का क्या अभिप्राय है, ऐसे प्रश्न इनमें से एक प्रश्न आएगा जरूर, ठीक है। अगला है कि काम्ट के तीन स्तरों के नियमों की अवधारणा, ठीक है। तो पहला इनकी जो स्तर के नियम है वो है धार्मिक या काल्पनिक अवस्था, दूसरी है तत्व दार्शनिक या अमूर्त अवस्था, और तीसरी है प्रत्यक्षवादी या वैज्ञानिक अवस्था। तो ये हैं तीन इनकी प्रमुख अवस्थाएं जो कि याद रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ओके।
अगला कि सामाजिक तथ्य को परिभाषित कीजिए, यानी कि जो समाज के फैक्ट होते हैं उनके बारे में आपको लिखना है। ये भी कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो आप चाहें तो पढ़ भी सकते हैं और बाकी इग्नोर भी कर सकते हैं। ओके, अगला बहुत ही कॉमन, बहुत ही हार्ड लेवल का जो कि हमेशा आता ही आता है, तो सबसे पहले आपको फ्रांस की क्रांति के बारे में पढ़ लेना है, ठीक है। उसके बाद फ्रांस की क्रांति के जो परिणाम हैं उसको तैयार कर लेना है, ठीक है। फ्रांस की क्रांति क्यों हुई उसका कारण बताइए, फ्रांस की क्रांति के परिणाम, फ्रांस की क्रांति की विशेषताएँ, फ्रांस की क्रांति की परिभाषा, ये आपको तैयार कर लेना है। आपके कम से कम 10 से 15 नंबर पक्के हो जाएँगे, क्योंकि गारंटी है इस प्रश्न के आने की, हमेशा आता है। 21, 22, 23, इस बार आपके 23 और 24 के सेशन में भी आने ही वाला है प्रश्न, श्योर अभी से आगाह कर दे रहा हूँ, ठीक है। तो आप तैयार कर लीजिएगा जितना हो सके, जितने इस क्वेश्चन पे अपना उत्तर पे टाइम दीजिएगा, क्योंकि 10 नंबर आपके पक्के होंगे। अगला भी उसी तरह का सेम क्वेश्चन, ये भी आपकी परीक्षा में 8 से 10 नंबर का आएगा ही आएगा और लगातार परीक्षा में पिछले साल आ भी रहा है, ठीक है। तो औद्योगिक क्रांति कब हुई थी, तो इसका परिभाषा लिखेंगे। औद्योगिक क्रांति 1760 ईस्वी के आसपास ब्रिटेन देश में प्रारंभ हुई। इससे पहले इंग्लैंड तथा अन्य यूरोपीय देशों के पश्चात अन्य महाद्वीपों में भी लोगों के सामाजिक और आर्थिक जीवन में जबरदस्त परिवर्तन आया है, ठीक है, औद्योगिक क्रांति की वजह से, ठीक है। यूरोप में विशेषकर इंग्लैंड द्वारा नए क्षेत्रों की खोज हुआ, इसके साथ साथ व्यापार एवं वाणिज्य में वृद्धि तथा शहरों में विकास होने के कारण चीज़ों की महँगी मांग बढ़ने लगी। मतलब कि भैया कि कोई चीज़ विकास होगा, ठीक है, विकास होगा तो लोगों की डिमांड भी, मतलब उस सामान की डिमांड भी बढ़ेगी, डिमांड बढ़ेगी तो उसका भैया रेट बढ़ जाएगा, सिंपल सी बात है। तो कपड़ा जैसी परंपरागत उपभोक्ता वस्तु का, वस्तुओं का निर्माण पहले घरेलू स्तर पर होता था, लेकिन डिमांड ज़्यादा होने के कारण उसका जो उत्पादन है वो घरेलू रूप से तो प्रचलित परंपरा चली आ रही है, लेकिन फिर मशीनों के द्वारा होने लगा, क्योंकि भाई डिमांड ज़्यादा होने लगी, ठीक है। और उसके बाद आप पॉइंट लिखेंगे कि औद्योगिक क्रांति के दौरान नए औजारों तथा नई तकनीकों का विकास भी हुआ, नई नई टेक्नोलॉजी आई, नई नई मशीनें आई, नए नए औजार आए, जिससे दिनों का काम घंटों में हो जाया करता है। तो ये पूरा का पूरा है औद्योगिक क्रांति के बारे में। तो औद्योगिक क्षेत्र में बहुत बड़ी क्रांति पहले भी आ चुकी है और लगातार आ ही रही है, ठीक है। दिन प्रतिदिन इम्प्रूवमेंट हो रहा हो, चाहे जो भी क्षेत्र हो, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि समाजशास्त्र के उदय की व्याख्या, ये भी कभी कदार आ जाता है, हमेशा नहीं आता, लेकिन समाजशास्त्र की परिभाषा, समाजशास्त्र की विशेषताएँ, ठीक है, और समाज किसे कहते हैं, ये सब आपको तैयार करके जाना ही जाना है, ठीक है। प्रबो, ठीक है, प्रबोधन क्या, प्रबोधन भी कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो आप चाहें तो पढ़ सकते हैं, बाकी इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। फ्रांसीसी समाज के आर्थिक पहलू को स्पष्ट कीजिए, तो फ्रांसीसी समाज के आर्थिक पहलू के बारे में पढ़ लीजिएगा, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ओके।
अगला है कि औद्योगिक क्रांति के प्रमुख कारणों को संक्षिप्त में व्याख्या कीजिए, ठीक है। तो औद्योगिक क्रांति के बहुत सारे कारण हैं, जिसमें सामाजिक कारण है, राजनीतिक कारण है, ठीक है, और आर्थिक कारण है और वैज्ञानिक कारण है, यानी कुल मिला के बहुत सारे कारण हैं औद्योगिक क्रांति के, ठीक है। तो इन कारणों के आगे उसके बारे में एक्सप्लेन किया गया, जैसे कि सामाजिक कारण, तो सामाजिक कारण में इंग्लैंड के औद्योगिक क्रांति की अनुकूल परिस्थितियाँ पंद्रहवीं सोलहवीं शताब्दी में ही बन चुकी है। सत्रहवीं शताब्दी में रॉयल सोसाइटी की स्थापना के साथ वैज्ञानिक चिंतन में वृद्धि हुई। इसी तरह आपको आर्थिक कारण मिलेगा, आर्थिक कारण में आपको एक्सप्लेनेशन पूरा दिया गया, राजनीतिक कारण में दिया गया है, वैज्ञानिक कारण में दिया गया है। देखिए हम आपको क्या एक्सप्लेन करें, एकदम सिंपल सा हम आप लोगों के समस्त उत्तर प्रस्तुत कर रहे हैं ताकि आपको ज़्यादा कोई समझ, मतलब कि ज़्यादा आपको प्रेशर, मतलब कि ज़्यादा माइंड को डिस्टर्ब करने की आवश्यकता नहीं। एक दो बार जिस भी प्रश्न को आप पढ़ लेंगे और उसका उत्तर पढ़ लेंगे, आपको ऐसे ही समझ में आ जाएगा, ठीक है। लेकिन कम से कम दो बार तीन बार तो आपको पढ़ना पड़ेगा, एक बार से पढ़ने से नहीं आएगा, ये तो श्योर है, मुझे भी नहीं आता, आपको भी नहीं आएगा, ठीक है। तो दो तीन बार ज़रूर रिपीट करें प्रश्न और उसका उत्तर जो भी तैयार करें, ठीक है। और ज़्यादा समय नहीं हो, क्योंकि इस समय बहुत ज़्यादा परीक्षाएँ लगभग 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 सभी यूनिवर्सिटियों में, मतलब कि चार पाँच यूनिवर्सिटियों में परीक्षाएँ चल रही हैं, तो सभी का मॉडल पेपर और उनके एग्जाम की प्रिपरेशन की तैयारी करवाना ये बहुत ही असंभव वाला काम है। लेकिन फिर भी हम आप लोगों के समस्त वीडियो और question paper, model paper, Mahasangram class प्रस्तुत करते हैं, ठीक है। और फिलहाल आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रांस की क्रांति के परिणाम, जो कि ऊपर मैंने बता ही दिया, लेकिन देखिए आप लोग के समस्त मैंने सोचा ये लॉन्ग टाइप का क्वेश्चन आता है तो लॉन्ग उत्तर भी आप लोगों के समस्त प्रस्तुत कर दे, तो इसलिए मैंने ये प्रयास किया है, ठीक है। फ्रांस के क्रांति के परिणाम बताइए, तो ये परिणाम पूरा आप देख, देख लेंगे कितने क्या क्या परिणाम हुए हैं। फ्रांस की जो क्रांति हुई तो इसके परिणाम क्या, रिजल्ट क्या निकला भैया। जैसे कि हमने पेपर दिया तो हमारा रिजल्ट क्या निकला, हम फेल हुए या पास हुए या फिर बीच में ही रह गए, कम नंबर पाए ज़्यादा पाए, तो उसी तरह फ्रांस की क्रांति के परिणाम क्या हुए, ठीक है। तो राजनीतिक राजनीतिक परिणाम क्या हुआ, ठीक है। और उसके बाद सामंतवाद की समाप्ति में क्या हुआ, सामाजिक आर्थिक परिणाम क्या हुआ, ठीक है। इसी तरह के आपको दो तीन चार पर, मतलब कि टाइप के परिणाम आपको तैयार कर लेने हैं, ठीक है। बाकी कुछ आपको इसी प्रकार का पेपर, मतलब कि इसी प्रकार के क्वेश्चन आपको परीक्षा में देखने को मिलेंगे। यदि आप इनमें दिए गए सभी प्रश्नों को अच्छे से तैयार करके जाते हैं तो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। मैं ये नहीं कहता हूँ कि पूरा पचहत्तर, पचहत्तर क्लियर हो जाएगा, साठ में पचहत्तर में साठ क्लियर हो जाएगा, जिसमें क्लियर होता है उसमें हम बताते हैं। इसमें आपको काफ़ी ज़्यादा से ज़्यादा आपको तीस से, ठीक है, चालीस नंबर की हेल्प ज़रूर मिलेगी, ठीक है। ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे इन्हीं से तीस से चालीस नंबर आपके इस वीडियो से पक्के हो जाएंगे, क्योंकि जो प्रश्न है वो आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। कुछ जो जो मैंने आपको बताए, जो जो सिलेक्ट कराए, बाकी ये पीडीएफ हमको Telegram व्हाट्सएप पे प्रोवाइड करा देंगे, तो डाउनलोड कर लीजिएगा। जय हिंद।